Hello guys, welcome back my YouTube channel. Guys एक बार आपका फिर से स्वागत है अपने चैनल Seenu engineer channel में। तो गाइस आज मैं एक और शानदार टॉपिक लेकर आया हूँ कि जैसे कि गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और एसी का वर्क भी बहुत ज़्यादा आने लगा है। तो इस सिचुएशन में मैं एक छोटी सी कमी आपको बता देता हूँ कि जैसे हम एसी ऑन करते हैं तो हमारा डिस्प्ले में लाइट शो नहीं होती है। जैसा कि आप देख सकते हो, एक मैंने LG की डिस्प्ले यहाँ पे निकाली हुई है। तो आज हम अपने दर्शकों को यही चीज़ दिखाएंगे, अपने मैकेनिक भाइयों को ये चीज़ बताएंगे कि LG display में लाइट नहीं आती है तो हमें क्या क्या वर्क करना चाहिए, कहाँ से स्टार्टिंग करनी चाहिए, वह सब इस वीडियो में आपको सिखाना चाहते हैं। तो बने रहिए वीडियो में। आप देख सकते हो कि यहाँ मैंने इसको खोल के एकदम तैयार किया हुआ। अब इसमें सप्लाई शो नहीं हो रही है, डिस्प्ले में लाइट नहीं आ रही है, इसका फ़ैन नहीं चल रहा है, कंप्रेसर नहीं चल रहा है। मेन चीज़ डिस्प्ले में ही लाइट नहीं है तो क्यों नहीं आ रही है, तो आज हम इसी चीज़ को चेक करेंगे। आपने अक्सर देखा होगा कि वायरें भी कटी होती है, तो हमारी वायरें भी कोई कटी नहीं है, बिल्कुल साफ़ सुथरी वायरें हैं। इसमें मैकेनिकल फॉल्ट क्या है आइए देखते हैं, चेक करते हैं। तो मैंने इसको यहाँ पे स्टार्ट कर दिया है। अब आप देख सकते हो कि इसमें कोई लाइट शो नहीं हो रही है। तो सबसे पहले हमें फर्स्ट स्टेप कहाँ से शुरुआत करना है, क्योंकि 18% यहाँ से प्रॉब्लम सॉर्ट हो जाती है। जैसे भी आप देख सकते हो ये स्विच, ये सारे स्विच होते हैं, ये पावर ऑफ का स्विच है। आपको मैं इसको डिस्प्ले दिखा देता हूँ। ये डिस्प्ले, सबसे पहले हमें पावर स्विच चेक करना होता है कि हमारा पावर स्विच ख़राब तो नहीं है इसमें। तो पावर स्विच चेक करने के लिए मैं आपको सीधा सा बता देता हूँ तरीका। यहाँ इस प्रिंट हुआ पड़ा है, यहाँ पे हम टच करके इन दोनों को टच करके देखेंगे। अगर टच से हमारा डिस्प्ले शो हो जाता है तो हमें स्विच की प्रॉब्लम है, हमें स्विच यहाँ से रिपेयर करना होता है, चेंज करना होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ से लगा के। ये आप देख सकते हो फैन इसका चल चुका है और डिस्प्ले में भी लाइट शो होने लगी है। तो हमारी प्रॉब्लम इतनी सी थी, कम शब्दों में आपको बताऊंगा कि एक बार मैं इसको फिर ऑफ करके ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। बैक साइड से यहाँ से ऑन कर दिया है। अब मैं इसको टच करूँगा, ये देखिए फैन चल चुका है। तो इसके स्विच काम नहीं कर रहे हैं, कुछ स्विच काम कर रहे हैं, कुछ स्विच काम नहीं कर रहे हैं। और यहाँ से पावर का भी ऑन ऑफ नहीं हो रहा है, आप देख सकते हो। तो हमें क्या करना होता है कि हमें पावर का स्विच चेंज कर